रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। 1350 वर्ग फीट से ज़्यादा नहीं बनेंगे दुर्गा जी के पंडाल। रोड पर चलने के लिए छोड़ने होगी जगह। बेगमगंज में 7 अक्टूबर से शुरू हो रहे नवरात्र करीब ढाई दर्जन स्थानों पर की जाएगी दुर्गा जी की स्थापना। 30 बाई 45 के पंडाल लगाए जाएँगे, गरबे के बड़े आयोजन नहीं होंगे। चल समारोह नहीं निका, निकाला जा सकेगा। अगर कहीं पर स्थापना सड़क किनारे की जा रही है तो लोगों को निकलने के लिए स्थान भी छोड़ना होगा। स्थापना दिवस स्थल पर भीड़ ज़्यादा एकत्रित ना हो, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना पड़ेगा समितियों को। आरती और पूजन जैसे योजनाओं में भक्तों की भीड़ जैसी स्थिति ना बने, यह समिति को सुनिश्चित करना होगा। ईद मिलाद नबी पर निकालने जा, निकलने वाले जुलूस सीमित संख्या में कोरोना गाइडलाइन के अनुसार ही आयोजित होंगे। ध्वनि विस्तारक यंत्रों का उपयोग मध्यम गति से किया जा सकेगा। कहीं पर भी आपत्तिजनक गाने नहीं बजाए जाएँगे। इसके सभी लोग ध्यान रखें। यह निर्णय मंगलवार को थाना परिसर में आयोजित शांति समिति की बैठक में लिया गया। बैठक में हिंदू उत्सव समिति के पदाधिकारी गण, मुस्लिम त्योहार कमेटी के उपाध्यक्ष उपस्थित रहे और नवदुर्गा एवं मीद ईद मिलाद नबी के पदों पर लेकर शासन की गाइडलाइन के तहत उक्त उत्सव मनाने को लेकर गाइडलाइन की जानकारी देते हुए बताई गई। मूर्तियों का विसर्जन समिति के 10 कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में बिना चल समारोह के ही निश्चित नदी के घाटों पर ही किया जा सकेगा। वहीं दशहरे का भी कार्यक्रम दशहरा मैदान में ही आयोजित किया जाएगा। दोनों ही आयोजन के लिए एक अलग अलग बैठक हिंदू उत्सव समिति, दुर्गा उत्सव समिति के आयोजित किया जाएँगे। निर्णय से प्रशासन को अवगत कराए जाएँगे। यह बात हिंदू उत्सव समिति अध्यक्ष उपेंद्र सिंह ठाकुर द्वारा प्रस्तुत की गई। मुस्लिम त्योहार कमेटी सादत अली द्वारा ईद मिलादुन्नबी के कार्यक्रम की जानकारी दी गई। स्थापना स्थलों के प्रतिदिन साफ़ सफ़ाई, विद्युत व्यवस्था सुचारू रूप से पेयजल सप्लाई करने के बारे में निर्देश एसडीएम अभिषेक चौरसिया के द्वारा संबंधित विभाग के अधिकारियों को दिए गए। दशहरा मैदान की व्यवस्थाओं को लेकर भी लोक निर्माण विभाग आदि को निर्देश देने की बात कही। बैठक में एसडीएम अभिषेक चौरसिया, तहसीलदार एनएस परमार, टीआई इंदिरा सिंह, बिजली कंपनी के प्रतिनिधि प्रीति जैन, हिंदू उत्सव समिति अध्यक्ष उपेंद्र सिंह ठाकुर, मुस्लिम त्योहार कमेटी अध्यक्ष शाहदत अली समेत नगर के गणमान्य लोग उपस्थित रहे।
विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट। अनोखा विरोध प्रदर्शन। विदिशा में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का पुतला फूका। कांग्रेस पार्टी ने किसानों की हत्या में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे द्वारा वाहन से कुचलकर की गई हत्या के विरोध में पार्टी जनों ने का किया आरोप। योगी आदित्यनाथ का पद पर रहने का अधिकार नहीं, वह किसानों के हत्यारे हैं। विदिशा में कांग्रेस पार्टी ने आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एवं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे का पुतला दहन किया गया। कांग्रेस ने पुतला दहन करने के पूर्व इन नेताओं के पुतले को पहले कार से रौंदा और इस बात का एहसास कराया कि कार से रौंदने के बाद कितनी तकलीफ होती होगी। पार्टी के लोगों ने उत्तर प्रदेश को मुख्यमंत्री के किसानों को हत्यारा कहा है। विदिशा के स्थानीय नीमताल चौराहे पर गांधी चौक पर कांग्रेस पार्टी ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री एवं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे, जिन पर किसानों की हत्या का केस दर्ज हो चुका है, दोनों का पुतला दहन किया गया है। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में रविवार को एक कार्यक्रम के दौरान किसानों को कारों से रौंदने के बाद हिंसक प्रदर्शन हुए थे। पार्टी के नेता विवेक सिंह ठाकुर ने बताया है कि हमने पुतला दहन करने के पूर्व पहले ही दोनों पुतलों को कार से रौंदा और यह एहसास कराने की कोशिश की है कि आम जनता को कितनी तकलीफ होती है। कार से रौंदने के बाद यह सलूक करने के बाद कैसी तकलीफ होती होगी, ये बताया है। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट।